Voltas vectra prism AC के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में 1.5 ton 3 star AC के बारे में बात करने वाले हैं। यह एसी हमें कैसी कूलिंग देता है, साथ ही में इसकी कूलिंग कैपेसिटी कितनी रहती है और यह एसी हम यूज़ करते हैं तो इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन कितना होगा, कितना यूनिट यह कंज्यूम करता है। जब इस एसी को हम डेली 8 से 10 घंटे चलाएंगे तो ओवरऑल महीने का हमारा बिजली बिल कितना आएगा, तो ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो हमने इस एसी की कुछ फ़ोटोज़ क्लिक कर लिया, वो आपको दिखाएंगे, हमारे सब्सक्राइबर ने ली थी इस एसी को। तो हम जो है आपको सारी चीज़ें डिटेल में बताते जाएंगे इस वीडियो में, तो पूरा एंड तक देखिएगा इस वीडियो को। और अगर आप इस एसी को बाई करना चाहते हैं तो यह एसी आपको ऑनलाइन ही काफ़ी सस्ते में मिल जाएगा, जिसको कि बाई करने का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दे रखा है, तो वहाँ पर क्लिक करके आप इस एसी को ऑनलाइन ऑर्डर कर पाएंगे। ऑनलाइन ही आपको काफ़ी सस्ते में यह एसी मिल जाएगा। Voltas vectra prism के कूलिंग कैपेसिटी के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको 5000 वाट की कूलिंग कैपेसिटी देखने को मिलती है। और साथ ही मैं आपको बता दें कि यह जो एसी है वो काफ़ी कम नॉइज़ प्रोड्यूस करता है जब यह एसी चलता है। तो इस एसी को आप लगभग 200 स्क्वायर फीट तक के Room Size में यूज़ कर सकते हैं। वहाँ पे यह एसी काफ़ी अच्छे से रूम को चिल कर देगा और काफ़ी अच्छी कूलिंग आपको करके देगा। आपको बता दें कि अगर आप इस एसी को यूज़ करते हो तो आपका डेली का जो यूनिट कंजप्शन है वो लगभग 4 से 5 यूनिट का होगा। अगर आप इस एसी को डेली 8 से 10 घंटे चलाते हैं तो महीने का यूनिट कंजप्शन लगभग 130 टू 150 यूनिट्स हो सकता है, जो कि लगभग महीने का जो बिजली बिल आएगा उस हिसाब से 800, 900 या फिर 1000 रुपये तक का आपको बिजली बिल देखने को मिलेगा महीने का। तो कुछ इस तरह का बिजली बिल आएगा अगर आप इस एसी को यूज़ करते हैं तो। बात करें इस एसी के वारंटी के बारे में तो आपको 10 साल की वारंटी देखने को मिलती है इसकी आउटर यूनिट पे, और 1 साल की वारंटी इस पूरे के पूरे एसी के हर एक कंपोनेंट पे आपको देखने को मिल जाती है। आउटडोर यूनिट एसी का सबसे मेन यूनिट होता है जिस पे आपको 10 साल की वारंटी देखने को मिल रही है, जो कि बाहर कंप्रेसर जो लगाता है उसका, जो कि ठंडी हवा हमें प्रदान करता है और हमारे रूम तक ठंडी हवा आ पाती है उसकी वजह से। साथ ही में दोस्तों इस एसी में आपको एयर फिल्टर्स भी देखने को मिल जाते हैं, जो कि रूम में आने वाले हवा को साफ़ भी करते हैं और फिल्ट्रेशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दी गई है इसमें। साथ ही मैं आपको बता दें कि यह जो एसी है इसमें I S R rating जो है वो 3.81 का देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा जो है वो बिजली बचाता है। दूसरे एसी के मतलब दूसरे 1.5 ton 3 star AC के मुकाबले में इस एसी में बिजली बिल आपको कम देखने को मिलता है। अगर आपके आउटसाइड में 52 डिग्री सेल्सियस तक का टेम्परेचर है तो भी यह एसी वहाँ पे काफ़ी अच्छे से वर्क कर जाएगा और काफ़ी अच्छी कूलिंग करके आपको देगा। साथ ही में इस एसी में आपको टर्बो कूलिंग मोड भी देखने को मिलता है। जैसे आप रूम में एंटर करते हैं, अगर आपको उसी समय कूलिंग चाहिए तो आप टर्बो मोड को ऑन करिए और 2 से 3 मिनट के अंदर में आपका रूम जो है वो ठंडा हो जाएगा। ओवरऑल यह 5 मिनट का समय लगाता है पूरे को पूरे रूम को चिल करने में। बात करें इंस्टॉलेशन के खर्चे की तो लगभग 1800 रुपीज़ के आसपास इंस्टॉलेशन चार्जेस लग जाते हैं आपके। जैसे आपके घर पे एसी डिलीवर होगा, 1 से 2 दिन में आपके घर पे एक बंदा आएगा और एसी को इंस्टॉल कर देगा और ये पैसे जो आपको लगेंगे 1800 रुपीज़ के आसपास। इस एसी में आपको स्टेबलाइज़र अलग से यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यह जो एसी है वह स्टेबलाइज़र फ्री ऑपरेशन करता है, इसके अंदर ही इनबिल्ट स्टेबलाइज़र दिया हुआ है, तो इसके लिए आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है।
साथ ही में दोस्तों आपको बता दें कि एसी जब आप ऑर्डर करेंगे तो बॉक्स के अंदर में आपको थ्री मीटर्स का कॉपर पाइप भी देखने को मिलेगा, जो कि इंस्टॉलेशन के वक्त काम आता है, जो कि चार से पाँच हज़ार रुपये का आता है, लेकिन आपको बॉक्स के अंदर में बिल्कुल ही फ्री में देखने को मिलेगा। साथ ही में आपको बता दें कि इस एसी में आपको एडजस्टेबल यानी कि कन्वर्टेबल मोड ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जैसे कि आप इस एसी को कैपेसिटी को कम कर सकते हैं, जिससे कि आपका महीने का बिजली बिल दो सौ से तीन सौ रुपये बचा सकते हैं। बात करें एसी के कूलिंग के बारे में तो दूसरे एसी ब्रांड के मुकाबले में Lg, Panasonic और वर्लपूल के मुकाबले में वोल्टास का जो एसी का जो चिलिंग कूलिंग होता है वो काफ़ी ज़्यादा चिल रहता है और काफ़ी ज़्यादा ठंडा रहता है दूसरे ब्रांड से। और यह जो एसी है उसमें बिजली बिल भी आपको बता दिया कि सात सौ से आठ सौ रुपये का ही देखने को मिल रहा है, मैक्स टू मैक्स हज़ार रुपये तक जाएगा महीने का बिजली बिल। और बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी है, वारंटी भी अच्छा है, सर्विस भी हर पिन कोड पे इसका अवेलेबल है, तो इंडिया में सर्विस इसकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी मिल जाती है। वोल्टास एक टाटा का ही ब्रांड है, तो डेफिनेटली आप इस एसी को ले सकते हैं। इसको बाई करने का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वीडियो के टाइटल पर क्लिक करिए, डिस्क्रिप्शन ओपन हो जाएगी, वहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके बाई now करके आप ऑर्डर कर सकते हैं इसको।